आप भेदभाव से काम कर रहे हो, इस संविधान की मूल भावना के विरुद्ध आप काम कर रहे हो, तो ये ये इस देश के लिए बड़ा खतरा है कि हमारे खाने के लाले पड़ रहे हैं, आज हमें भरपेट रोटी नहीं मिल रही है, आज हमारे तन पे कपड़े फिर कम होते जा रहे हैं, आज हम, हम हमारे पर रहने की जगह छीनी जा रही है, आज हमारे ऊपर तमाम तरह के आक्रमण हो रहे हैं। उनके अंधभक्त खुश हैं तो उनको रहने दीजिए, लेकिन हम खुश नहीं है। हम क्योंकि हम हम चाहते हैं कि हमें हमारा रोजगार चाहिए। वो CONGRESS के राज में भी नहीं मिल रहा था, लेकिन CONGRESS के राज में थोड़ी बहुत हड्डियां डाली जा रही थी, लेकिन ये उससे बढ़ करके इन्होंने तो वो छोटा बहुत जो मिल रहा था उसको भी छीन लिया है। आज बहुमत लोग बेरोजगार हैं। जनता का देश है और ये जनता जिस दिन खड़ी हो गई उस दिन इन मनुवादियों के पैर उखड़ जाएंगे और इनको इस देश की धरती से भागना पड़ेगा।
नमस्कार, मैं NOORJAHAN और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। इस तरीके से आज का जो दिन है महिलाओं को बेहद याद रहने वाला है। बिल्किस बानो का केस तो आपने सुना ही होगा। इतने सालों बाद जो उनको उम्र कैद की सज़ा दी गई थी, उसके बाद दोबारा उस पर कहा जा रहा था कि सज़ा माफ़ की जाएगी या क्या कुछ होने वाला था, लेकिन आज का जो दिन है वो गुजरात हाई कोर्ट पे एक तमाचा मारने वाला दिन कहा जा सकता है कि किस तरीके से उनकी सज़ा वापस से उनको, अ, जेल में डाल दिया गया जो 11 आरोपी थे। और इसी चीज़ पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं अशोक अज्ञानी जी। सर, क्या कहेंगे, अब दोबारा उनको वापस जेल भेज दिया गया है?
देखिए, ये एक अच्छी खबर है कि सुप्रीम कोर्ट ने उस आदेश को पलटा और उनको जेल भेजा जो वैसी दरिंदे थे, क्योंकि वो जो बहुत ज़रूरी था कि जनता के अंदर जो देश की मेहनत कश जनता है, जो इस देश के संविधान को मानती है, न्याय पे और कानून पर विश्वास करती है, उसके विश्वास को बनाए रखना ये न्यायालय की जिम्मेदारी है और ये काम मा-, माननीय सुप्रीम कोर्ट ने आज किया है। लेकिन अब ये देखना होगा कि ये कितनी जल्दी फिर कोई अध्यादेश ला करके सुप्रीम कोर्ट के उस आदेश की धज्जियां उड़ाते हैं, कब ये ला करके या कोई आपातकालीन सत्र बुला करके एक दो दिन का ये कोई नया कानून लिया है कि जिससे कि वो फिर से 11 लोग बच जाएं जी, क्योंकि इनकी अब इज्जत का सवाल हो गया है। जिस तरह से कि माननीय प्रधानमंत्री जी ने 15 अगस्त को लाल किले की प्राचीर से महिलाओं के सम्मान में खूब बातें बोली और जब नीचे उतरे वो समापन करके नीचे से लाल किले की सीढ़ियां पूरी नहीं उतर पाए कि खबर आ गई कि बिल्किस बानो के 11 सजा याफ्ता जो, जो दोषी थे, जो दरिंदे थे, उनको, अ, जेल से बाहर कर, रिहा कर दिया गया है। और, अ, उसके बाद उनको जिस तरीके से इन्होंने, अ, उनको म-, मंचों के ऊपर सम्मानित किया, मिठाइयाँ बांटी, आरतियाँ उतारी, जिस तरीके से वीर और नायकों की तरह उनको प्रस्तुत किया, वो अपने आप में इस देश, इस देश के संविधान, इस देश की न्यायिक प्रणाली और इस देश के तमाम उन लोगों का उपहास उड़ाना था जो इस देश के न्याय कानून में व्यवस्था में विश्वास रखते हैं। तो,
तो ये 15 अगस्त के दिन ही जो जहाँ पे वो बोल रहे थे लाल किले से कि महिलाओं की सुरक्षा की बात कर रहे थे, वहीं पे दूसरी तरफ उनको रिहा कर दिया गया। तो मतलब क्या जो महिला है वो सुरक्षित नहीं है क्या भाजपा सरकार में?
ये तो देखो पता चल रहा है ना आजकल, पहले जब ये आए थे शुरू शुरू में इन्होंने बड़ा नारा लगाया था, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, लेकिन बाद में पता चला कि किससे बचाओ, तो पता चला कि वो बीजेपी के नेताओं से ही बचाओ, तो उसके बाद वो नारा ही गायब हो गया कि उनको इन्हीं के ऊपर भारी पड़ गया। सवाल इस बात का है कि नारे देने या कोई भाषण देने और वो अलग चीज़ होती है, और लॉ एंड ऑर्डर को ज़मीन पर उतार के एक एक लोगों की, देश के तमाम लोगों के लिए निस्वार्थ और बिना किसी भेदभाव के, बिना किसी छल कपट के आपको उसको लागू करना होगा। लेकिन ये ये सरकार क्या कर रही है, जो बीजेपी के कार्यकर्ता नेता हैं या उससे जुड़े हुए लोग हैं, उनके वोटर समर्थक हैं, वो तो बच जा रहे हैं, वो तो जो मर्जी कुकर्म करें। उनको जैसे बीएचयू में हुआ, वो तीन लोगों ने खुलेआम वहाँ पर जा करके एक, एक स्टूडेंट्स के साथ, छात्रा के साथ ज़बरदस्ती उन्होंने उसका बलात्कार किया, लेकिन वो तीनों क्योंकि बीजेपी के वो पदाधिकारी थे तो उनको चुनाव प्रचार में भेजा जा रहा है, जबकि उनके घरों पे बुलडोजर नहीं जा रहा, वो जेलों में नहीं जा रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ जहाँ मध्य प्रदेश या उज्जैन में जो कोई घटना हो जा रही है, कोई दलित हो, कोई मुस्लिम हो, कोई दूसरा हो, अगर वो उस किसी क्राइम में फंसा हो तो पहले बुलडोजर चलता है, बाद में एफआईआर लिखी जाती है। ये दोहरे मापदंड क्यों? क्यों इस भारत के पहले प्रेम्बल की पहली लाइन में लिखा हुआ है we the people of India, हम जितने भी देश के नागरिक हैं, जो इस देश की धरती पर रहते हैं, हम भारत के नागरिक हैं, हम भारत के लोग हैं, हम इंडियन हैं, ना कि हम जाति धर्म ये मजहब, ये हमारा घरों के अंदर होना चाहिए। आप किस भगवान को मानते हो, किस धर्म को मानते हो, किस मान्यता को मानते हो, ये आपका आर्टिकल 25 में आपका व्यक्तिगत, हर नागरिक का व्यक्तिगत अधिकार है। मैं आपके ऊपर नहीं फोर्स कर सकता कि मैं हिंदू हूँ तो आप हिंदू बनो, या आप मुस्लिम हैं तो आप मुझे फोर्सफुली मुस्लिम बनाएंगे। ये मेरा, मेरा अपना वो है कि मैं, मेरी मर्जी, अधिकार है, संवैधानिक अधिकार कि मुझे कौन सा धर्म, कौन सी उसकी मान्यताएं, कौन सा भगवान, कौन सी पूजा पद्धति अच्छी लगती है। बाबा साहब ने आर्टिकल 25 में सबको बराबर अधिकार दिया। आप मानो ये सर्वधर्म का देश है। बहन कुमारी मायावती ने कहा कि आप राम मंदिर बनाइए, हमारा उसमें कोई वो नहीं है, क्योंकि ये देश में सबको अधिकार है, हिंदू अपना मंदिर बनाए, मुस्लिम अपनी मस्जिद बनाए।
लेकिन हाँ, आप जहाँ सारे धर्म की बात कर रहे हैं, वहीं पे जो जो भाजपा सरकार है वो कह रही है कि हम हिंदू राष्ट्र स्थापित करेंगे।
जी
उन, उनका स्टार्टिंग से विजन या एजेंडा वही रहा है और उसी एजेंडे पे वो दस साल से सत्ता पर है।
हाँ देखिए, वही ये, ये, ये जब उनके दिमाग में एक माइंडसेट है कि हम हिंदू राष्ट्र बनाएंगे, अर्थात खाली हिंदू जो धर्म का होगा उसी, उसी की हम बात सुनेंगे, तो दूसरे और हिंदू धर्म में भी कौन लोग जो अपर कास्ट हैं, जो, जो जिनको ऊंची जाति का कहा जाता है, जो उसमें भी निम्न जाति जो ये कहते हैं सो कॉल्ड जो हैं, जो S C S T O B C हैं, इन, इन सब के भी विरुद्ध इनके लोग अगर पकड़े जाएं क्राइम में या किसी उसमें घटना में हो तो उनके भी घर तोड़ दो, उन सब चीज़ कर दो, लेकिन आप उसको नहीं करोगे जो आप बीजेपी का या अपर कास्ट है उसके खिलाफ आप कुछ भी नहीं करोगे। ये तमाम चीज़ें अनर्गल चीज़ें हैं, क्योंकि आप भेदभाव से काम कर रहे हो, इस संविधान की मूल भावना के विरुद्ध आप काम कर रहे हो, तो ये, ये इस देश के लिए बड़ा खतरा है। एक डिक्टेटरशिप सामने आ गई।
तो, तो, तो क्या आप S C S T O B C को हिंदू नहीं समझ रहे हैं?
देखिए, वो तो है ही नहीं। अगर होते तो सब भारत के संविधान में आर्टिकल 313 से लेके 342 तक वो वो एस सी एस टी का अलग से विशेष उनको क्यों स्टेटस दिया जाता? क्यों? क्योंकि हिंदू जाति से पड़तालीस, आर्टिकल 341 में साफ साफ लिखा है, जो हिंदू जाति के प्रताड़ित हैं, जिनको पानी नहीं लिए दिए दिए ना जा, जाता था, जिनको पढ़ने नहीं दिया जाता था, जिनको सार्वजनिक सड़कों पर निकलने नहीं दिया जाता था, जिनके ऊपर फोर्सफुली गंदे काम थोपे हुए थे, जिनके कोई मानवीय कानूनी अधिकार नहीं थे, उन तमाम लोगों को, उन तमाम जातियों को शेड्यूल लिस्ट में आइडेंटिफाई करके उन सामाजिक रूप से पिछड़ी जातियों को उनको ये स्पेशल स्टेटस दिया, उनको पढ़ने का, उनको आगे बढ़ने का, उनको रोजगार में।
तो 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 बीजे तो बीजे तो बीजे बीजेपी सरकार तो राम मंदिर के अंदर अब आ, मंदिर मस्जिद में जाने का तो अधिकार दे दिया है।
जी
ओबीसी में से एक और आ, दलित में से दो को आ, दे दिया है जो आप मंदिर में पुजारी बन सकते हैं।
नहीं, ठीक है। देखिए, सवाल उस बात का नहीं है कि आप उनको वहाँ दे रहे हो। आप ये बताओ नौकरियाँ कितनी दी, आप ये बताओ बजट का हिस्सा इनको कितना दे रहे हो।
हाँ।
वहाँ पर एक पुजारी बन भी जाएगा तो उससे क्या पूरे समाज का भला हो जाएगा क्या? जो 35 करोड़ इस देश में एस सी एस टी के लोग हैं, आदिवासियों की ज़मीनें छीनी जा रही हैं, अनुसूचित जातियों को ठेके पे काम करवा करके पाँच पाँच छः छः हज़ार रुपये में उनका उनका तुम दमन कर रहे हो, और उनके उनके भूमिहीन है इस देश में, ज़मीन कहाँ है उनके हिस्से की, बजट कहाँ है आपका? आप या तो हम कोई एयरपोर्ट का नाम हमारे किसी इष्ट के नाम पर रख दोगे, या कोई सड़क का नाम रख दोगे, या कोई एक आध पुजारी दे दोगे, उससे मेरा जीवन
नहीं तो एस सी एस टी लोग भी तो खुश हो रहे हैं क्योंकि मंदिरों में जाने का अधिकार तो दे दिया ना अब। अब तो ट्रस्ट में आप शामिल होने जा रहे हैं।
नहीं नहीं कि, किसको दिए, किसको किसको दे दिया, किसको दे दिया, किसको दे दिया?
MODI सरकार तो नीति वही तो कह रही है कि अब तो हम बहुजनों का आगे बढ़ा रहे हैं।
हम हम तो कह रहे हैं भाई आज हमें मंदिरों में जाने की जरूरत नहीं है। जब बाबा साहब ने मंदिर प्रवेश करवाया था तब जरूरत थी, क्योंकि इस मंदिर के अंदर मैं एक मानव हूँ, मेरे जाना बनता है, मेरा मानवीय अधिकार था।
हाँ।
लेकिन आज मुझे शिक्षा चाहिए भाई, आज मुझे विश्वविद्यालय चाहिए, स्कूल चाहिए, आज मुझे नौकरियाँ चाहिए।
हाँ। हाँ। तो क्या बीजेपी के राज्य में नहीं मिल रहा है?
हाँ, वही एक बड़ा सवाल जो आपने कहा ना कि वो नहीं मिल रहा है, वो CONGRESS के राज में भी नहीं मिल रहा था, लेकिन CONGRESS के राज में थोड़ी बहुत हड्डियां डाली जा रही थी, लेकिन ये उससे बढ़ करके इन्होंने तो वो छोटा बहुत जो मिल रहा था उसको भी छीन लिया है।
हाँ। हाँ।
आज बहुमत लोग बेरोजगार हैं, महंगाई से तरह तरस हो रखे हैं। एक तरफ तुमने ठेकेदारी कर दी, पक्की नौकरी से जहाँ पचास हजार की पगार से तुमने आठ हजार पगार पे ला के छोड़ दिया, आठ घंटे की ड्यूटी से बारह घंटे चौदह घंटे पे ला के दे दिया, और तीसरी तरफ आपने महंगाई इतनी बढ़ा दी कि हमारे खाने के लाले पड़ रहे हैं।
तो तो, तो आ, आ
आज हमें भरपेट रोटी नहीं मिल रही है, आज हमारे तन पे कपड़े फिर कम होते जा रहे हैं, आज हम, हम हमारे पर रहने की जगहें छीनी जा रही हैं, आज हमारे ऊपर तमाम तरह के आक्रमण हो रहे हैं। खाली मंदिर में दो पुजारी देने से हमारा जीवन स्तर नहीं सुधरेगा। बाबा साहब ने जो हमें संविधान में फंडामेंटल राइट में पढ़ने का अधिकार, हमें हमें बराबर की नौकरियों में, व्यवसाय में और इस देश की धन धरती में बराबर अपॉर्चुनिटी, बराबर हमें हिस्सेदारी, वो चाहिए।
तो बीजेपी भी तो वही कर रही है, बीजेपी भी तो वही कर रही है। मध्य प्रदेश में ओबीसी का चेहरा ला के रख दिए हैं, वो भी सीएम चेहरा बना दिया, अब क्या चाहते हैं? अब तो सत्ता पे भी काबिज कर रहे हैं।
हाँ तो वो इसलिए ना, क्योंकि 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 बिहार में और उत्तर प्रदेश में यादवों को वो वो करके उनका, उनके वोट लिए जाएँ। अब वो क्या कर रहे हैं, वो वहाँ चिल्ला रहे हैं, वो धर्म की वो वो यादव जी जो हैं वो ओबीसी वाले नहीं हैं, वो उनके उनके यादव हैं। जैसे वो वो थे ना दूसरे सम, उनके पक्ष के हैं वो। जैसे हमारी दो, हमारे एक दलित और एक आदिवासी वो रहे ना, अभी है ना वो राष्ट्रपति, लेकिन उसका क्या फायदा है जब हमारे अधिकार कुचले जा रहे हैं, जब निजीकरण करके हमारा, हमारे नौकरियाँ खत्म की जा रही हैं, जब रेल बेची जा रही है और आपके एयरपोर्ट बेचे जा रहे हैं, तमाम तमाम बैंक प्राइवेट।
हाँ द्रौपदी मुर्मू। प्राइवेटाइज कर रहे हैं, बेच नहीं रहे हैं वो।
हाँ यही आप देखिए भारत के संविधान में जो हमारा रिजर्वेशन है ना, एस सी एस टी का, जो तुम हमारा एक पुजारी बना रहे हो, हमारे भैया पुजारी नहीं चाहिए, तुम हमारा रिजर्वेशन साढ़े बाईस परसेंट नौकरियाँ दो।
हाँ हाँ हाँ।
अगर सरकारी रेल है ना तो उसमें मेरा साढ़े बाईस परसेंट हिस्सेदारी है। अगर, अगर ये जितने भी संस्थान सरकारी हैं तो मेरी हिस्सेदारी है। आप प्राइवेट क्यों कर रहे हो, क्यों अपने लालाओं को दे रहे हैं?
जनता खुश हो रही है उससे, जनता खुश है प्राइवेटाइजेशन से।
देखिए वो, वो उनके अंधभक्त खुश हैं तो उनको रहने दीजिए, लेकिन हम खुश नहीं हैं।
हाँ।
हम क्योंकि हम, हम चाहते हैं कि हमें हमारा रोजगार चाहिए, शिक्षा चाहिए, जमीन चाहिए, बजट में हिस्सेदारी चाहिए। इस देश में हमारी हिस्सेदारी बराबर संविधान के हिसाब से चाहिए, वो चाहिए हमें। हमें तुम्हारे एक मंदिर में एक पुजारी रखने से हमारा कुछ भला होने वाला नहीं है और हमें उसका कोई भी हमें उससे लेना देना है नहीं।
तमाम चीज़ें ये नज़र आती हैं। और जहाँ पे अगर, अगर महिलाओं की बात कर लेते हैं दोबारा कि जो उत्तर प्रदेश में जिस तरीके का ये कांड हुआ है बीएचयू वाला, उसमें जो तीन आरोपी थे वो भाजपा के निकले। तो मतलब पुलिस इतना डर चुकी है, जहाँ पे उत्तर प्रदेश को महिला का सबसे सुरक्षित जगह माना जाता था और वहीं पे ऐसा कांड होना कि और पाँच दिन बाद ही पीड़िता वो बोल देती है कि हम आरोपी की पहचान कर ली है। मतलब पुलिस क्या डरी हुई है, पुलिस भाजपा ने पुलिस को अपने हाथों में ही ले लिया है।
देखिए पहली बात तो ये कि यहाँ जब से बहन जी का वहाँ शासन गया वहाँ से 2007 से 2012, 12 के बाद से वहाँ पर कोई भी महिला अपने आप को सुरक्षित वहाँ पे महसूस नहीं करती, किसी की भी, चाहे वो समाजवादी पार्टी की सरकार हो, चाहे अब 10 साल के शासनकाल वहाँ बीजेपी का रहा हो। क्योंकि अभी इसी से छः एक महीने पहले की मैं एक साल पहले ले जाता हूँ, यहीं इसी उत्तर प्रदेश में दो ब्राह्मण महिला माँ बेटी ने वो उसमें उनके घर को तोड़ा जा रहा था और उन्होंने घर में वो आग से जल करके उनकी मौत हुई। वो महिलाएं थी। ये, ये, ये देखिए ढोल गवार शूद्र पशु नारी, ये सब ताड़ना के अधिकारी हैं। तो ये मनुवादी जो ये बैठे हुए हैं, ये जातिवादी, ये धर्मवादी, ये कह रहे हैं कि भैया महिला, महिला तो हमारा, हमारे हिंदू धर्म में हमारी गुलाम है, हम उसको कैसे अपने सर पे बिठा लेंगे। ये थोड़ी बहुत तो इनको आज़ादी मिल सकती है, लेकिन इनको बराबरी नहीं मिल सकती। आपने हनुमान को, जिन्होंने भगवान राम को, इनके भगवान राम को जिताया, सब कुछ सीता को खोज के दिया, उसको आपने देखा होगा हनुमान रामचंद्र के बराबर बैठे हुए कोई तस्वीर नहीं होगी। गले लगाते तो होगी लेकिन बराबर नहीं बैठे हुए होगी। आ ये कहते हैं तो जन्मजात हमारे, ये तो शूद्र अछूत, ये तो हमारे, और ये महिलाएं, ये तो हमारे पैदाइशी भगवान ने लिख के दिया, ये तो हमारे गुलाम है, उपभोग की वस्तुएं हैं, ये तो ये, ये हमारे बराबर कैसे मांगेंगे। जब तक हम इनका उपभोग करेंगे ठीक है, विरोध करोगे तो तुम्हें जेल में डालेंगे और तुम्हें, तुम्हारे विरुद्ध हम कड़ी कार्रवाई करेंगे।
जी।
और मतलब क्या जो ये सरकार है, भाजपा सरकार जो इतने दावे वादे करती है, क्या नहीं महिला सुरक्षित है? अगर एक तरीके से कहा जाए तो बृजभूषण का केस देख लीजिए, बीएचयू देख लीजिए, तमाम ऐसे मुद्दे नजर आते हैं।
देखिए, वो तो वो तो अपर कास्ट लड़कियाँ थी ना जिन्होंने अभी वहाँ पर वो किया, अपना मेडल वापस करे हैं। वो तो सब वो पहलवान जो तमाम, वो तो अच्छी अच्छे परिवारों की और बीजेपी की कट्टर, उनके जो जातियाँ हैं बीजेपी की कट्टर समर्थक हैं। लेकिन आज वो वो भी वो भी बेचारी मजबूर हो गई कि उन्होंने कुश्ती से संन्यास दिया, जो उन्होंने मेडल मिले वापस किए। तो ये अपने आप में बड़ी शर्मनाक घटना है। भले ही आज ये ये क्योंकि ये सत्ता के नशे में चूर हैं, भले ही ये ये जितने मर्जी डिक्टेटरशिप कर लें, लेकिन इनको याद रखना चाहिए कि वो हिटलर भी उसने आत्महत्या करके वो मरा था। बड़े से बड़ा डिक्टेटर जिसने लाखों लाख लोगों को बिल्कुल गैस चैम्बरों में मौत के घाट उतार दिया, वो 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 उसको भी मरना पड़ा, आत्महत्या करनी पड़ी। ऐसा नहीं होगा कि आप ये डिक्टेटरशिप करेंगे, ये इतिहास काले इतिहास में लिखा जाएगा। और डिक्टेटर आज भी हिटलर का कोई भी आदमी नहीं कहता कि मैं हिटलर उसके उसके वंश का हूँ, और लोग शर्म महसूस करते हैं हिटलर के खानदान का होने का। लोग कहते नहीं है। तुम्हें भी किसी दिन ऐसा ही होगा कि आज तुम यहाँ पर आए, ये देश का शासन चला रहे हो, तो ये जो काला अध्याय लिखा जा रहा है, तुम सुप्रीम कोर्ट नहीं मानते, तुम कोर्ट को उसको नहीं मानते, संविधान को नहीं मानते, तुम इस देश की जनता को नहीं मानते, तो फिर तुम्हें भी इस देश में काले कानून में अध्याय में लिखा जाएगा। अभी तुम्हारी चल रही है ना, चलाते रहो, कोई बात नहीं, लेकिन ये ये वही देश है, ये वही दुनिया है जिसने बड़ी बड़ी सल्तनों को उखाड़ के फेंका है। ये वही देश है जिसने ढाई सौ साल का राज करने वाले अंग्रेजों को पूरी दुनिया में शासन किया और भारत में भी ढाई सौ साल करने वाले उखाड़ फेंका। तो ये गलतफहमी के शिकार ना रहे। अभी ट्रक चालकों ने किया ना, इनके इनके पैर उखाड़ दिए, वहाँ तो कोई नेता नहीं था, कोई पार्टी नहीं थी, उनको समझ आया कि हमारे खिलाफ है तो खड़े हो गए, जनता खड़ी हो गई। रोडवेज की गाड़ियां, ट्रक पूरे देश में खड़े हुए नहीं हुए, इनको कहना पड़ा ना, आश्वासन देना पड़ा ना। किसानों ने इनको मजबूर किया था ना तीन बिल वापस लेने पर। इसी तरीके से ये वही महान क्रांतिकारी देश है, यहाँ की वो जनता इतनी क्रांतिकारी देश है, जब तक बर्दाश्त करती है करती है, नहीं तो फिर ये देश जनता का देश है। और ये जनता जिस दिन खड़ी हो गई उस दिन इन मनुवादियों के पैर उखड़ जाएंगे और इनको इस देश की धरती से भागना पड़ेगा।
बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत अच्छी बात कही कि जो देश है ये जनता का देश है, क्योंकि जो सरकार बनाने वाली है वो तो जनता ही है ना। लेकिन तमाम ऐसे जो फैसले आते रहते हैं, बीएचयू का मामला देख लीजिए, फैसला शायद पक्ष में है लेकिन सरकार हमेशा देर लगा देती है फैसला लेने में, क्योंकि जो न्याय मिलता है वो देर से ही मिल पाता है। लेकिन अब देखना ये है कि आगे जाके क्या होता है, सरकार महिलाओं के हित में क्या और फैसले लेने वाली है।